नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है शिवम धाकड़। किसान भाइयों, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब कर ले, पास दी गई घंटी के बटन को भी दबा दे, जिससे कि हमारे खेतीबाड़ी से आने वाले वीडियो पहुंचे आप तक सबसे पहले। तो किसान भाइयों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, आज का ये वीडियो हम बात करेंगे कि भारत में कितनी प्रकार की भैंसें पाई जाती है और कहाँ कहाँ पाई जाती है और उनकी जो फैट की क्षमता है वो कितनी है और कितना दूध देती है। तो वीडियो पर साथ ही बने रहें। तो चलिए किसान भाइयों, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं मुर्रा भैंस की। तो मुर्रा किसान भाइयों हरियाणा के रोहतक, जींद, अम्बाला आदि क्षेत्रों में पाई जाती है और दिल्ली के बहुत सारे क्षेत्रों में। तो इससे मुर्रा जो भैंस है ये सबसे इसका ज़्यादा घर है रोहतक में। तो इस मुर्रा भैंस की जो कैपेसिटी है दूध की वो है छः से सात लीटर पर डे वन टाइम का। अगर हम जोड़ें तो चौदह लीटर इसकी लास्ट कैपेसिटी है। एक दिन का चौदह लीटर मुर्रा भैंस दूध देती है। इसकी जो फैट की बात करें, इसकी कितनी फैट आती है, तो इसकी सात से आठ फैट लास्ट है इस भैंस की। और इसकी जो प्राइस रहती है वो साठ से सत्तर हज़ार रुपये रहती है। अब बात करते हैं हम मेहसाना भैंस की, जो कि गुजरात के कई प्रांतों में पाई जाती है, जो कि गुजरात के कई प्रांतों में पाई जाती है। और इसकी जो कीमत रहती है वो अस्सी से एक लाख रुपए रहती है। उसकी फैट भी ज़्यादा आती है, नौ से दस फैट आती है। साथ ही इसका जो दूध रहता है ये कम से कम चौदह से पंद्रह लीटर पर डे की इसकी कैपेसिटी रहती है, लेकिन इतना देती नहीं है। लास्ट है इसकी दस बारह, लेकिन इसको अच्छा माहौल मिले तो ये इतना दे देती है। अब बात करते हैं भदावरी। भदावरी है जो कि एमपी और यूपी में पाई जाती है। इसकी बात करें दूध की तो चार लीटर ये दूध देती है। दोनों टाइम का बात करें तो आठ लीटर दूध देगी। इसकी सात फैट आएगी। इसकी कीमत की बात करें तो पचास से लेकर ये साठ हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगी। उसके बाद बात करते हैं हम सुरती भैंस की, तो ये भी गुजरात में पाई जाती है, जो कि इसकी फैट की बात करें तो ये साढ़े दस से ग्यारह फैट के बीच में इसकी फैट आती है। कीमत की बात करें तो इसकी एक लाख रुपए से डेढ़ लाख रुपए के बीच रहती है। इसकी दूध की कैपेसिटी की बात करें तो दस लीटर देती है, पाँच लीटर वन टाइम का। और किसान भाइयों, आपको बहुत अच्छा लगा होगा ये वीडियो। वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे और अधिक से अधिक किसानों में शेयर करें ताकि उनको पता चले कि भारत में कौन-कौन सी नस्ल की भैंसें पाई जाती है। तो ऐसे।